असलाम अलेकुम अब्रीवन तो आम शॉर आप सबके घर में कभी ना कभी तो यह सिचुएशन आती है जब कोई ग्लास का जार टूट जाता है उसमें क्रैक आ जाते हैं और इस्पेशली मैंने तो यह ओडर किये थे ऑनलाइन बागी सारे ग्लास जार तो अच्छा हैं बट उ और फिर सबसे पहले इसके क्रैक्स को कवर किया उससे संस मेरी ग्लूगन काफी जादर छोटी वाली थी तो काफी वक्त लग रहा था ग्लू बाहर ही नहीं आ रहा था as you can see my struggle in this वीडियो बट स्टिल मैं कोशिश कर रही थी और मैंने ऐसी रैंडम सा कोई भी ईजी सा पैट पैटन में से बनाते जाओ बनाते जाओ और एक सबसे इंपॉर्टन चीज यह कि जब भी आप होड लूगन का यूज करो तो अपने हैंड्स को काफी प्रोटेक्ट करना पड़ता अगर एक भी मतलब एक भी ड्रॉप अगर टच हो गया ना आपके हाथ में तो बस वो तो ज कीज़ आओं जलना पक्का ही है तो काफी जलने का डर होता है तो मैह तो किट्स को यह नहीं समगरेंगे एकर कुछ कुछ BOY यह करना चाहते है तो प्लीज आपने पैरंस की है यह करने और ब Ci dar Cathy करते हो हमारा यếः पूरा पैटन बन केपर पहले मेंने सोचा था मैंसे नेल प मार्केट्स में अवलेबल है और आप इसमें बस यह डाल दो और इसका डबा बन कर दो कितना जादा प्रिटी लग रहा है मतलब कर तुम यह लैंप लेने जाते हो मार्केट से तो आम शूर इसकी वैल्यू थाउजन प्लस ही होने वाली है और मुझे यह बनाने के बाद इतनी जादा साटिसफेक्शन से फील हो रही थी ना मतलब लग रहा था हाँ आज कुछ तो अच्छा किया मैंने तो बस इतने इजी प्रोसेस से से फोल गलू गन से हमारा यह ब्यूटिफल सा लाम जार बनके रेडी है और नाइट लुक तो इस और कॉमेंट में बताना की कैसे रिजल्ट आएं और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल और लाइक शेर फॉलो एस वेल और मेरा इंस्ट्रिग्राम भी चैनल है DIY with M और वहां पे भी फॉलो कर लिजएगा मिलते हो नेक्स व्याइब लीच वेथ अगरियो ओुलो को थासे व worrying बबदाबावलो ग्याइब टंको अच्मेट चैनल हो प्लीज सब्सक्राइब टंको उनल हो चैनल हो फो वान मेराव थॉलो को थो नेक्स वीचाहिएब को वेश ड़ॉलोँ ऑ्यलोर